देखिए, यहाँ पर क्लास की बात है कि अभी जो है जस्ट जो है आपका ग्यारह बजे जो है आपकी क्लास छूटती है, ऑनलाइन जो ऐप पर क्लास चलती है, तो दस सवा करीब हमने आपको बताया था दस मिनट क्लास आपकी लेट हो सकती है। आइए चलते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला का यह पहला क्वेश्चन है कि देवी प्रसाद राय चौधरी का जन्म कब और कहाँ हुआ था। ध्यान दीजिएगा कि देवी प्रसाद राय चौधरी का जन्म कब और कहाँ हुआ था। ए बताया जा रहा है अठारह सौ सत्तावन लाहौर पाकिस्तान में, बी बताया जा रहा है अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में पश्चिम बंगाल में, सी है अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में ताजहाट बांग्लादेश में, सी है डी है आपका 1905 माधोपुर जिला जो है यह राजस्थान। चलिए अगर हम बात करते हैं यहाँ पर जो है अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में लाहौर पाकिस्तान की अगर हम बात करते हैं तो अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में लाहौर पाकिस्तान में जो है अब्दुल रहमान चुगताई साहब का जो है जन्म हुआ था। यहां पर देखा जाए अब्दुल रहमान यह चुगताई साहब का जो है जन्म कब हुआ था? यह अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में लाहौर, यह पाकिस्तान में जो है इनका जन्म हुआ था। अगर देखा जाए तो अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में पश्चिम बंगाल में यह जो है मुकुल चंद्र डे, यहां पर ध्यान दीजिएगा यह कब हुआ, यह किसका जन्म हुआ था? यह मुकुल चंद्र जो है डे का जन्म हुआ था। अगर देवी प्रसाद राय चौधरी की अगर हम बात करते हैं तो 15 जून, ध्यान दीजिएगा यह जो है 15 जून अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में ताजहाट बांग्लादेश में जो है यह देवी प्रसाद राय चौधरी का जन्म हुआ था। आपका उत्तर क्या है? यह सी जो है बिल्कुल सही है। अगर देखा जाए तो 1905 माधोपुर जिला राजस्थान, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो राम गोपाल विजयवर्गीय, यहां पर ध्यान दीजिएगा राम गोपाल विजयवर्गीय का जन्म जो है यह कब हुआ था? 1905 माधोपुर जिला राजस्थान। तो आपने देखा देवी प्रसाद राय चौधरी का जन्म कब और कहां हुआ था? तो देवी प्रसाद राय चौधरी का जन्म अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में ताजहाट जो है बांग्लादेश में जो है यहां पर हुआ था। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा कि अगर शिक्षा बहुत ही आसान सा है, अगर शिक्षा की बात किया जाए यह कलकत्ता कला विद्यालय में, कलकत्ता कला विद्यालय में जो है यहां से जो है चित्रकला अर्थात कलकत्ता कला विद्यालय से इन्होंने कला की शिक्षा प्राप्त किया। और इनके कला गुरु कौन हैं? यह अवनींद्रनाथ टैगोर। यहां पर कला गुरु कौन है इनके? यह अवनींद्रनाथ टैगोर जो है, अर्थात चित्रकला की शिक्षा कौन दिया? अवनींद्रनाथ टैगोर। यह देखा जाए तो व्यावसायिक रूप से अगर देखा जाए यह मूलतः क्या है? यह मूलतः जो है यह मूर्तिकार हैं। मूर्तिकला की शिक्षा इन्होंने हिरण्यम राय चौधरी से जो है प्राप्त किया था। गौण रूप में देखा जाए तो यह क्या है? यह चित्रकार भी हैं, यह क्या है? यह निशानेबाज हैं, अर्थात तमाम प्रकार की प्रतिभा जो है इनमें जो है छुपी थी। तो आपका उत्तर क्या हुआ? यह सी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन सी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही है। चलिए आगे देखा जाए तो अगले प्रश्न की बात कर लिया जाए।
चलिए मित्र आइए देखते हैं दूसरे प्रश्न की बात कर लेते हैं। दूसरा प्रश्न आपका है, यहां पर है डीपी राय चौधरी मूर्ति कला का प्रशिक्षण किसके सानिध्य में जो है यह रहकर प्राप्त किया। यहां बहुत ही महत्वपूर्ण है, डीपी राय चौधरी जो है यह मूर्ति कला का जो है प्रशिक्षण किसके सानिध्य में प्राप्त किया। अब यहां पर देखा जाए ऑप्शन ए है अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर से इन्होंने जो है यह चित्रकारी की शिक्षा प्राप्त किया और किस पद्धति में, यह वास पद्धति में जो है चित्रकारी की शिक्षा जो है अवनींद्रनाथ टैगोर से प्राप्त किया। बी है ईवी हैवेल। ईवी हैवेल साहब जानते हैं यह अंग्रेजी शिक्षक थे और जो है डीपी राय चौधरी से पूर्व जो है यह देखा जाए तो यह भी जो है मद्रास कला विद्यालय के क्या थे, प्रधानाचार्य थे। यह अंग्रेज शिक्षक हैं, ठीक है। और देखा जाए तो यह जो है मद्रास कला विद्यालय, मद्रास कला विद्यालय के जो है यह क्या थे, प्रधानाचार्य हैं। उसके बाद ए के स्वामी का देखा जाए तो आप जानते हैं ए के स्वामी का जन्म जो है यह कोलंबो, कहां पर, यह कोलंबो अर्थात श्रीलंका में जो है इनका जन्म होता है, ठीक है। लंदन से इन्होंने जो है कानून की पढ़ाई की थी और अमेरिका में क्या हो जाता है, अमेरिका में इनकी जो है मृत्यु होती है और इनकी इच्छा के अनुसार इनका जो है अस्थि का जो विसर्जन है वह गंगा नदी में किया जाता है और बंगाल शैली के जो है प्रचार प्रसार में जो है इनका जो है महत्वपूर्ण योगदान था। तीसरा है आपका हिरण्यम राय चौधरी क्या है, यह जो है यह प्रसिद्ध जो है मूर्तिकार हैं। डीपी राय चौधरी जो है इन्हीं से जो है मूर्ति कला की जो है शिक्षा प्राप्त किया था। आपका उत्तर क्या है, यह डी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन डी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, बिल्कुल सही है। चलते हैं मित्र अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। आपका जो है यह तीसरा प्रश्न, चलिए आगे देखते हैं। यह तीसरे प्रश्न की बात किया जाए, तीसरा प्रश्न आपसे क्या करा है, करा डीपी राय चौधरी को भारत सरकार ने, भारत सरकार ने पद्म भूषण सम्मान से कब सम्मानित किया था? डीपी राय चौधरी को भारत सरकार ने जो है पद्म भूषण, पद्म भूषण सम्मान से कब सम्मानित किया था? ऑप्शन ए है मित्र आपका उन्नीस सौ चौवन, बी है उन्नीस सौ अट्ठावन, सी है आपका उन्नीस सौ साठ और डी है कितना आपका उन्नीस सौ बासठ। चलिए मैं जल्दी जल्दी इन प्रश्नों का उत्तर दीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके सामने। चलिए मित्र जल्दी जल्दी आप लोग जो है इस प्रश्न का जो है जवाब दीजिएगा। चलिए अब यहां पर देखिए सारे मित्रों का उत्तर क्या है, यहां पर बिल्कुल सही आ रहा है। चलिए जल्दी जल्दी आप लोग जो है प्रश्नों का जवाब दीजिए।
चलिए, यह कितना है आपका? डीपी राय चौधरी को भारत सरकार ने पद्म भूषण सम्मान से कब सम्मानित किया था? यह उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में क्या किया था, सम्मानित किया था। यह आपका उत्तर क्या है? यह भी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु यहाँ पर हम देख रहे हैं, यहाँ पर कई मित्र हैं, जैसे हम देख रहे हैं राजेंद्र कुमार जी, प्रतीक जी, सोनी यादव जी, योगिता सिंह जी, रोली सिंह जी, यहाँ पर रजनी देवी जी, अमित जी, A P M, A P M जो है यहाँ पर छाया मिश्रा, तमाम लोगों के जितने भी उत्तर आ रहे हैं सारे मित्रों के उत्तर क्या है बिल्कुल सही। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या कर रहा है, यहां पर ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न आपसे कर रहा बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि यहां पर करा राष्ट्रीय ललित कला अकादमी, राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली के प्रथम अध्यक्ष कौन हैं? ठीक है, राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली के जो है प्रथम अध्यक्ष कौन है? ए है अवनींद्र नाथ टैगोर, बी है गगनेंद्र नाथ टैगोर, सी है डीपी राय चौधरी और डी है इनमें से कोई नहीं। ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली के जो है प्रथम अध्यक्ष कौन है? ए कह रहा है अवनींद्र नाथ टैगोर, बी कह रहा है आपसे गगनेंद्र नाथ टैगोर, सी कह रहा है भाई डीपी राय चौधरी, ध्यान दीजिएगा डीपी राय चौधरी, और डी है आपके इनमें से कोई नहीं। चलिए मैं जल्दी जल्दी जो है प्रश्नों का उत्तर दीजिएगा, यह बहुत ही महत्वपूर्ण आपके सामने यह प्रश्न है। चलिए अब देखा जाए, आप जानते हैं कि राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली की स्थापना कब हुआ था? यह 5 अगस्त उन्नीस सौ चौवन, यह देखा जाए 5 अगस्त उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में जो है यह राष्ट्रीय ललित कला अकादमी की जो है यह स्थापना हुआ था। और यह उन्नीस सौ चौवन से लेकर यह उन्नीस सौ चौवन से लेकर 60 तक जो है अध्यक्ष कौन रहा भैया? यह डीपी राय चौधरी रहे। तो आपका उत्तर क्या है? यह एसी जो है बिल्कुल सही है। यह पूछ सकता है राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली की स्थापना कब हुआ था? यह जो है 5 अगस्त उन्नीस सौ जो है चौवन ईस्वी में हुआ था। इसका उद्घाटन उस समय के तत्कालीन जो है शिक्षा मंत्री ने किया था। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देवी प्रसाद राय चौधरी थे। यह आपका यह कब से रहे? यह उन्नीस सौ जो है चौवन से लेकर और 1960 ईस्वी तक रहे। यह उन्नीस सौ चौवन से लेकर यह 1960 ईस्वी तक क्या रहे? यह इस पद पर रहे। चलिए यहां पर जो भी मित्र हैं सारे मित्रों का उत्तर क्या है? यह बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं आपका यह पांचवां प्रश्न। चलिए अब यहां पर देखिए पांचवां प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहां पर ध्यान दीजिएगा, इटली के प्रसिद्ध चित्रकार बोइस से, इटली के प्रसिद्ध चित्रकार बोइस से तैल चित्रण की शिक्षा जो है किस, किसने प्राप्त किया था? यहां पर ध्यान दीजिए, इटली के प्रसिद्ध चित्रकार बोइस से तैल चित्रण की शिक्षा किसने प्राप्त किया था? ए है राम किंकर बैज, सी है चिंता मणिकर, डी सी है डीपी राय चौधरी। देखा जाए तो यह जो है तीनों के तीनों क्या हैं, यह जो है मूर्तिकार हैं। ठीक है, इनमें से देखा जाए डी करा इनमें से कोई नहीं, अर्थात इटली के प्रसिद्ध चित्रकार बोइस से तैल चित्रण की शिक्षा जो है किसने प्राप्त किया था। चलिए मित्र, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका यह पांचवा क्वेश्चन। यहां पर पांचवें क्वेश्चन का ये हम देख रहे हैं, सारे मित्रों का उत्तर क्या है, यह सी है। यहां पर जो है इटली के प्रसिद्ध चित्रकार बोइस से तैल चित्रण, यहां पर तैल चित्रण की शिक्षा किसने प्राप्त किया था, यह डीपी राय चौधरी। हमने बताया डीपी राय चौधरी मूर्तिकार के साथ साथ जो है यह गौण चित्रकार भी थे, अर्थात जो है यह जो है इन्होंने चित्रकला की जो है यह जो है डीपी राय चौधरी जो है कला जगत में मूर्तिकार के रूप में जाने जाते, लेकिन उसके अलावा इन्होंने अनेक जो है चित्रों का निर्माण किया, अर्थात यह गौण चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। और इन्होंने जो है देखा जाए तो वास पद्धति की शिक्षा अर्थात चित्रकला की शिक्षा अवनींद्रनाथ टैगोर से प्राप्त किया, तैल चित्रण की शिक्षा इन्होंने जो है यह जो है बोइस से प्राप्त किया, उसके बाद हिरण्यम राय चौधरी से इन्होंने जो है मूर्ति कला की जो है शिक्षा प्राप्त किया। तो आपका उत्तर क्या है, यह सी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन सी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, यह बिल्कुल सही है। चलिए आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। छठवां प्रश्न। चलिए छठवां प्रश्न कह रहा है डीपी राय चौधरी कला जगत में मुख्य रूप से जाने जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, अर्थात देवी प्रसाद राय चौधरी जो है यह कला जगत में जो है मुख्य रूप से, यहां पर देखिए सबसे महत्वपूर्ण है यह मुख्य रूप से किस रूप में जाने जाते हैं। ए है भैया यह मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं, यह चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं, निशानेबाज के रूप में जाने जाते हैं, सभी। चलिए आपका छठवां प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए यहां पर आप ध्यान दीजिएगा, डीपी राय चौधरी कला जगत में मुख्य रूप से, यहां पर बताया गया मुख्य रूप का मतलब क्या है, सभी में कोई एक। अगर यहीं पर होता कि डीपी राय चौधरी कला जगत में जाने जाते हैं या मुख्य रूप ना होता, या डीपी राय चौधरी जो है जाने जाते हैं, बस इतना क्वेश्चन होता, यह इतना पार्ट ना होता कि डीपी राय चौधरी जाने जाते हैं, तो हम कहते हैं यह मूर्तिकार के रूप में भी जाने जाते हैं, यह चित्रकार के रूप में भी जाने जाते हैं, निशानेबाज के रूप में जाने, अर्थात डी आपका उत्तर क्या होता, बिल्कुल सही। लेकिन यहां पर क्या लिखा है भैया, यहां पर डीपी राय चौधरी जो है यह मुख्य रूप से जाने जाते हैं।
अर्थात मुख्य रूप का मतलब कोई एक उत्तर पूछ रहा है इन तीनों में, तो उसमें क्या है, यह जो है मूर्तिकार के रूप में जो है यह जाने जाते हैं। अगर यही होता डीपी राय चौधरी जो है किस रूप में जाने जाते हैं, अर्थात डीपी राय चौधरी जाने जाते हैं, तो अगर इतना होता, ठीक है, अगर यह इतना होता देवी प्रसाद राय चौधरी जाने जाते हैं, तब यहां पर क्या होता, वह मूर्तिकार, चित्रकार, निशानेबाज आदि कई जो है वह गुणों से जो है क्या थे, गुणों के धनी थे, अर्थात वह आपका उत्तर क्या होता, डी जो है बिल्कुल सही होता। लेकिन यहां पर बात है मुख्य रूप से, तो मुख्य रूप से वह मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं, तो आपका उत्तर क्या है, यह जो है ए जो है बिल्कुल सही है। चलिए मैं चलते हैं अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। चलिए सतवां प्रश्न कर रहा है, यहां पर ध्यान दीजिएगा, सतवां प्रश्न, सतवां प्रश्न है कला, यह कला जो है किसी के बाप की बपौती नहीं है, इसे कोई भी जो है धारण कर सकता है, यह कथन है। कला किसी के बाप की बपौती नहीं है, इसे कोई भी धारण कर सकता है, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए है नंदलाल बसु, अर्थात जिसको कला मास्टर मोसाई के नाम से जाना जाता है, महात्मा गांधी, सरदार पटेल, देवी प्रसाद राय जो है यह चौधरी। सातवां प्रश्न आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान सा प्रश्न है। चलिए बिल्कुल सही, यहां ध्यान दीजिए, यह आपका उत्तर क्या है, यह डी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन डी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, यह बिल्कुल जो है सही है। सातवां प्रश्न का उत्तर क्या है, यह आपका डी जो है यह बिल्कुल जो है सही है। चलिए मित्र आगे चलते हैं, आठवें प्रश्न की बात कर लेते हैं। आठवां प्रश्न आपसे कह रहा है यहां पर कि देवी प्रसाद राय चौधरी की प्रसिद्ध प्रतिमा कांस्य से निर्मित, क्योंकि इन्होंने जो है कई माध्यमों से जो है इन्होंने जो है मूर्तियों का निर्माण किया है, लेकिन ज्यादातर इन्होंने जो है कांस्य के माध्यम से मूर्तियों का जो है निर्माण किया है। इन्होंने जो है कई माध्यमों से मूर्तियों का निर्माण किया है, लेकिन जो सबसे क्या है, जो सबसे अधिक या हम कह सकते हैं जो इनका जो विशेषता थी वह क्या था, कांस्य के प्रति अधिक थी। यहां पर देखा जाए तो डीपी राय चौधरी की प्रसिद्ध प्रतिमा कांस्य निर्मित श्रम की विजय, यहां पर देखा जाए श्रम की विजय कहां पर स्थित है, कहां पर स्थित है? ए है हैदराबाद का सलारजंग संग्रहालय, मुंबई का प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय, आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली, और डी है इनमें से कोई नहीं। अब यहां से पूछता है आपका कि श्रम की विजय, श्रम की विजय नामक जो है यह मूर्ति किसके द्वारा बनी है, तो आप कहेंगे डीपी राय चौधरी के द्वारा निर्मित है। दूसरा है यह किस माध्यम से निर्मित है, यह जो है कांस्य के द्वारा निर्मित है। यह कहां संग्रहित है, तब आप कहेंगे यह आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में क्या है, यह जो है संग्रहित है। तो आपका उत्तर क्या है, यह सी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन सी लगाए हैं सभी लोगों को उत्तर क्या है, यह बिल्कुल जो है सही है।
चलिए आगे चलते हैं मित्र, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। चलिए मित्र अगला प्रश्न देखिएगा, नौवां प्रश्न कर रहा है डीपी राय चौधरी की मूर्त शिल्पों पर। ध्यान दीजिएगा, यहां पर डीपी राय चौधरी की मूर्त शिल्पों पर किसका प्रभाव दिखाई देता है? ठीक है, यहां पर जो है अर्थात यह किस मूर्तिकार, यहां का मतलब यह है कि देवी प्रसाद राय चौधरी किस मूर्तिकार से जो है प्रभावित थे, किस मूर्तिकार से जो है प्रभावित थे। तो ऑप्शन ए है हेनरी मूर है, सी है मेरिनो मार्नी है, सी है रोदा है, डी इनमें से कोई नहीं। चलिए मित्र नौवां प्रश्न है। चलिए नौवां प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है कि डीपी राय चौधरी की मूर्त शिल्पों पर किसका प्रभाव दिखाई देता है। यह फ्रेंच प्रभाववादी मूर्तिकार हैं। रोदा जो है यह फ्रेंच प्रभाववादी, प्रभाववादी यह क्या है, यह जो है मूर्तिकार हैं। ठीक है, जो है डीपी राय चौधरी जो है किस मूर्तिकार से जो है प्रभावित थे, तो यह जो है रोदा से क्या थे, यह जो है प्रभावित थे। तो आपका उत्तर क्या है, यह सी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन सी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, बिल्कुल सही। चलिए मैं चलते हैं, अगला प्रश्न कर रहा है कि देवी प्रसाद राय चौधरी मद्रास कला विद्यालय, मद्रास कला विद्यालय के प्रधानाचार्य रहे। ठीक, देवी प्रसाद राय चौधरी मद्रास कला विद्यालय में, यहां पर देखिए, यहां पर जो है प्रधानाचार्य रहे। ए करा उन्नीस सौ उनतीस से सत्तावन तक, बी करा 1932 से उनसठ तक, सी करा 1945 से 55 तक और डी करा 1950 से जो है यह 55 तक। चलिए मित्र बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके सामने, नौ दसवां प्रश्न जो है देवी प्रसाद राय चौधरी मद्रास कला विद्यालय के प्रधानाचार्य। देखिए यहां पर दो तरह क्वेश्चन पूछ देगा। एक तो पूछता है कि देवी प्रसाद राय चौधरी की मद्रास कला विद्यालय में नियुक्ति हुई, नियुक्ति कब होती है? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। ठीक है, यह नियुक्ति कब हुई? यह उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में नियुक्ति हुई, वह उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी तक जो है प्रधानाचार्य रहे। अर्थात आपका ऑप्शन क्या है, यह ए जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, यह बिल्कुल सही। चलिए मित्र आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। चलिए मित्र अब यहां पर देख ध्यान दीजिएगा, अगला है देवी प्रसाद राय चौधरी की मूर्ति शिल्प है। देवी प्रसाद, देवी प्रसाद राय चौधरी अर्थात डीपी राय चौधरी की मूर्ति शिल्प है। ए कह रहा है मित्र श्रम की विजय, बी है शहीद स्मारक, सी है स्वतंत्रता स्मारक और डी है क्या सभी। यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है। यह जो है देवी प्रसाद राय चौधरी की जो है यह मूर्ति शिल्प है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो पहले तो हम यह बताना चाहते हैं, यह जो है यहां पर देखा जाए ये तीनों की, यह तीनों जो है देवी प्रसाद राय चौधरी के हैं, अर्थात आपका उत्तर क्या है, यह डी है। दूसरा महत्वपूर्ण बात है कि सभी जो है जो सभी मूर्ति शिल्प हैं, जो सभी मूर्ति शिल्प हैं वह किससे निर्मित है? वह जो है कांस्य से निर्मित है। अर्थात यह है कि जो श्रम की विजय है वह भी कांस्य से निर्मित है, शहीद स्मारक है वह भी कांस्य से निर्मित है, और स्वतंत्रता स्मारक है वह भी क्या है, कांस्य से जो है यह निर्मित है। चलिए अब देखा जाए, अब श्रम की विजय की बात करते हैं, यह जो है राष्ट्रीय, यह हमने आपको बताया कहां पर, यह जो है राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा जो है यह नई दिल्ली में, ये ठीक है, यह जो है आपका राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा जो है यह कहां पर, यह नई दिल्ली में स्थित था। आगे देखा जाए शहीद स्मारक मूर्ति का निर्माण की बात करते हैं, यह कहां पर है भैया? यह आपके पटना में क्या है, यह स्थित है। ठीक है, यह कहां पर स्थित है? यह जो है पटना में स्थित है। स्वतंत्र स्मारक की मूर्ति की बात करते हैं, राष्ट्रीय भवन, राष्ट्रपति भवन नई जो है राष्ट्रपति भवन भवन नई दिल्ली के पास। अर्थात यह जो है श्रम की विजय, शहीद स्मारक, स्वतंत्रता स्मारक की मूर्ति यह जो है देवी प्रसाद राय चौधरी की है, और सभी की सभी किससे निर्मित है? यह कांस्य जो है यह क्या है, यह निर्मित है। जो श्रम की विजय है यह कहां पर स्थित है? यह राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा जो है नई दिल्ली में है। शहीद स्मारक मूर्ति जो है यह कहां पर स्थित है? यह पटना में स्थित है। स्वतंत्रता स्मारक मूर्ति जो है यह राष्ट्रपति भवन जो है नई दिल्ली के पास है। चलिए अब आगे देखा जाए, चलिए आपका उत्तर क्या है? यह डी जो है यह बिल्कुल जो है सही है। चलिए मित्र आगे चलते हैं। अगला देखिएगा, देवी प्रसाद राय चौधरी के चित्र नहीं हैं। ध्यान दीजिएगा, देवी प्रसाद राय चौधरी के चित्र नहीं। ए है मुसाफिर, बहुत ही महत्वपूर्ण जो है यह क्वेश्चन पूछता है। दूसरा है लेप्चा कुमारी, तीसरा है नेपाली लड़की, और डी है प्रतीक्षारत राधा। देवी प्रसाद राय चौधरी का कौन सा चित्र नहीं है? ए है मुसाफिर, बी है लेप्चा कुमारी, सी है नेपाली लड़की और डी है प्रतीक्षारत राधा। चलिए मैं देखा जाए बारहवें का प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहां पर जो है बारहवें का उत्तर क्या है? यह डी जो है बिल्कुल सही, जो भी भाई बंधु ऑप्शन कर रहे हैं। यहां पर देखा जाए जो प्रतीक्षारत राधा है यह राम गोपाल विजय वर्गी की है। यह राम, वैसे कई लोगों ने जो है इसको बनाया है, वैसे राम गोपाल विजय वर्गी का क्या है, यह जो है चित्र है। अन्य चित्र मुसाफिर हो गया, लेप्चा कुमारी हो गया, नेपाली लड़की हो गई, ये सब चित्र जो है यह देवी प्रसाद राय चौधरी के जो है यह चित्र है। तो आगे चलते हैं, तो आपका उत्तर क्या हुआ? नहीं पूछ रहा है तो आपका उत्तर क्या होगा? यह डी उत्तर क्या है, यह आपका जो है यह बिल्कुल सही। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न आपसे क्या कर रहा है।
चलिए तेरहवां प्रश्न कर रहा है, 1955 ईस्वी में टोक्यो में आयोजित यूनेस्को आर्ट सेमिनार, यहां ध्यान दीजिएगा, 1955 ईस्वी में टोक्यो में आयोजित यूनेस्को आर्ट सेमिनार के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। 1955 ईस्वी में टोक्यो में आयोजित यूनेस्को आर्ट सेमिनार के जो है सेमिनार के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। ए है अवनींद्र नाथ टैगोर, बी है नंदलाल बसु, सी है आपका देवी प्रसाद राय चौधरी और डी है इनमें से इनमें से कोई नहीं। तो आप जानते हैं 1955 ईस्वी में टोक्यो में आयोजित यूनेस्को आर्ट सेमिनार के अध्यक्ष के रूप में किसने कार्य किया? यह देवी प्रसाद राय चौधरी ने जो है यहां पर जो है कार्य किया। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है जो है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। चलिए मित्र आगे देखते हैं, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। चलिए चौदहवां प्रश्न ध्यान दीजिएगा, केंद्रीय ललित कला अकादमी की स्थापना कब हुई? यह प्रश्न अब आ चुका है। केंद्रीय ललित कला अकादमी की स्थापना कब हुई? ए है 5 अगस्त उन्नीस सौ चौवन, बी है 15 अगस्त 1955, सी है 25 जून उन्नीस सौ चौवन, डी है 26 जनवरी 1955। चलिए मित्र बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है आपका। 1955 ईस्वी यहां पर केंद्रीय ललित कला की स्थापना जो है यह कब हुई थी? चलिए अब देखा जाए, अब यहां पर केंद्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली की स्थापना जो है यह 5 अगस्त कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में जो है इसकी स्थापना हुआ था। ठीक है, इसके उद्घाटनकर्ता मौलाना अबुल कलाम आजाद, मौलाना अबुल कलाम आजाद अर्थात उस समय के शिक्षा मंत्री रहे मौलाना अबुल कलाम आजाद ने क्या किया था? इसका उद्घाटन किया था। और इसके प्रथम अध्यक्ष आप जानते हैं, अभी हमने आपको बताया, इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? यह जो है देवी प्रसाद राय चौधरी, देवी प्रसाद राय चौधरी जो है क्या थे, इसके अध्यक्ष रहे। वह उन्नीस सौ चौवन से लेकर अर्थात उन्नीस सौ चौवन से लेकर 60 तक क्या रहे, वह इसके जो है अध्यक्ष रहे। और इसका उद्घाटन उस समय के तत्कालीन जो है आपका शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद ने जो है किया था। तो आपने देखा आपका उत्तर क्या है, यह ए जो है यह बिल्कुल सही है। चलिए मित्र आगे देखा जाए, पंद्रहवें प्रश्न की बात कर लेते हैं। पंद्रहवां प्रश्न का ललित कला अकादमी के प्रथम सचिव, यहां अध्यक्ष नहीं पूछ रहा है, यहां पर प्रथम सचिव थे। केंद्रीय ललित कला अकादमी के प्रथम सचिव थे शारदा वकील, वारदा वकील, नंदलाल बसु, देवी प्रसाद राय चौधरी। चलिए मित्र पंद्रहवें प्रश्न की बात कर लेते हैं।
चलिए मित्र, पंद्रहवां प्रश्न यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर रामचरण का डी उत्तर आया है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, प्रश्न जो है सारे लोगों का उत्तर जो है यहाँ पर प्रदीप सोनी का पंद्रह का ए आ रहा है। चलिए मित्र, जल्दी जल्दी जो है इन प्रश्नों का उत्तर दीजिएगा। चलिए आइए देखा जाए। अब देखा जाए तो केंद्रीय ललित कला अकादमी के यह प्रथम अध्यक्ष थे। यह क्या थे? यह प्रथम अध्यक्ष थे। यहां पर बात जो है प्रथम सचिव का पूछा था तो वह कौन है? वारदा वकील क्या है? यह इसके जो है प्रथम सचिव माने जाते हैं। इसके प्रथम सचिव कौन थे भैया? यह वारदा वकील क्या माने जाते हैं? यह इसके सचिव माने जाते हैं। तो आपका उत्तर क्या है? यह भी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन बी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल। चलिए मित्र आगे चलते हैं, आपका सोलहवें प्रश्न की बात करते हैं। देवी प्रसाद राय चौधरी का निधन कब हुआ था? ए है पंद्रह अक्टूबर 1975, 25 अक्टूबर 1965, 26 जनवरी 1978 और डी कितना है आपका 15 अगस्त 1977। चलिए मित्र यहां पर ध्यान दीजिए, देवी प्रसाद राय चौधरी का निधन कब हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहां पर ध्यान दीजिएगा, देवी प्रसाद राय चौधरी का जो है मृत्यु जो है वह 15 अक्टूबर, वह कब हुआ था? वह 15 अक्टूबर 1975 को हुआ था। अर्थात आपका ऑप्शन क्या है? यह ए जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई यह जो है 15 अक्टूबर 1975 ईस्वी में जो है कलकत्ता में, कहां पर? यह जो है कलकत्ता में जो है इनकी मृत्यु। आपका ऑप्शन क्या है? यह ए जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही। चलिए मित्र आइए देखा जाए सत्रहवां प्रश्न ध्यान दीजिए जाए। दिल्ली में दांडी मार्च, यहां पर दांडी मार्च की प्रतिमा किसने बनाई? दिल्ली में दांडी मार्च की प्रतिमा जो है किसने बनाई? चलिए सत्रहवां प्रश्न आप लोग बताइएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि दिल्ली में जो है दांडी मार्च की जो है प्रतिमा जो है किसके द्वारा जो है बनाया गया? तो आप जानते हैं कि दांडी मात्र, दांडी यात्रा का अगर चित्रण की बात होती तो नंदलाल बोस है, लेकिन यहां बात क्या कर रहा है, यह प्रतिमा तथा मूर्ति की बात कर रहा है। ऑप्शन ए कह रहा है नंदलाल बसु, बी है देवी प्रसाद राय चौधरी, सी है अब्दुल रहमान चुगताई और डी है इनमें से जो है कोई नहीं। यह कौन है? यह जो है देवी प्रसाद राय चौधरी। अगर यही होता कि जो है यहां पर दांडी यात्रा, दिल्ली में नहीं, दांडी मार्च का चित्रण किसने किया, दांडी मार्च का चित्रण किसने किया, तब कौन होते? नंदलाल बसु होते। लेकिन दिल्ली में दांडी मा-, मार्च की प्रतिमा किसने बनाई, तो यह कौन है भैया? यह देवी प्रसाद राय चौधरी। आपका उत्तर क्या है? यह बी जो है बिल्कुल सही। चलिए आगे देखा जाए, भूख का दोषी।
विक्टिम्स ऑफ हंगर किस माध्यम से जो है यह बना है? ए है प्रस्तर, यहां पुस्तक लिखा है, यह क्या है? प्रस्तर, अर्थात जो है पत्थर के माध्यम से, तांबा के माध्यम से, पीतल के माध्यम से और जो है कांसा के माध्यम से बनाया गया। भूख का दोषी की जो नामक जो है यह मूर्त शिल्प है, यह क्या है? यह जो है यह मूर्त शिल्प जो है यह किस माध्यम से जो है बनाया गया है? ए है आपका प्रस्तर है, बी तांबा है, सी पीतल है और डी क्या है? यह कांसा के माध्यम से जो है क्या किया गया है, यह बनाया गया है। यह जो है, यह जो है भूख का दोषी नामक जो क्या है जो यह बनाया गया है वह कांसा के माध्यम से क्या किया गया है, बनाया गया है। तो यह आपका उत्तर क्या है? यह डी जो है क्या है, यह बिल्कुल। चलिए मित्र अगला देखा जाए। अब यहां पर बंगाल शैली का कौन सा कलाकार वंश परंपरा से ईरानी था? वंश परंपरा से क्या था? वह ईरानी था। ए है अब्दुल रहमान चुगताई, बी है शैलेंद्र नाथ डे, सी है समरेंद्र नाथ गुप्त और डी है देवी प्रसाद राय चौधरी। यहां पर ध्यान दीजिएगा, बंगाल शैली का कौन सा कलाकार हमने बताया कि वंश परंपरा से क्या था, ईरानी था। ऑप्शन ए है आपका अब्दुल रहमान चुगताई है, शैलेंद्र नाथ डे है, समरेंद्र नाथ गुप्त है और कौन है, डीपी राय चौधरी है। ध्यान दीजिएगा मित्र, अगर हम मानते हैं तो इनका जन्म जो है 21 सितंबर अठारह सौ सत्तानवे, 21 सितंबर अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में कहां पर हुआ था? यह लाहौर और पाकिस्तान में जो है क्या हुआ था, यह इनका जो है जन्म हुआ था अब्दुल रहमान चुगताई का। यह जो है जो बाद में जाकर पाकिस्तान में अर्थात भारत विभाजन के बाद यह पाकिस्तान में जो है बस जाते हैं, अर्थात इनकी मृत्यु की बात करते हैं। इनकी मृत्यु 1975 ईस्वी में कहां पर हुआ? यह जो है इनका जो है पाकिस्तान, पाकिस्तान में जो है क्या होती है, यह इनकी जो है मृत्यु होती है। आरंभिक कला शिक्षक की अगर हम बात करते हैं, उस्ताद मीर बख्श। आरंभिक कला शिक्षक की बात आती है, आरंभिक कला शिक्षक कौन थे? यह उस्ताद, उस्ताद मीर बख्श क्या हैं, यह इनके जो है आरंभिक जो है क्या है, यह इनके जो है गुरु जो है माने जाते हैं। वैसे तो इनके कला गुरु कौन है, क्योंकि इन्होंने कलकत्ता कला विद्यालय में शिक्षा प्राप्त किया, इनके कला गुरु कौन माने जाते हैं? अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर क्या माने जाते हैं? यह इनके जो है यह कला गुरु जो है माने जाते हैं। आगे देखा जा अब्दुल रहमान चुगताई और समरेंद्रनाथ गुप्त, ये दोनों कलाकार जो है अब्दुल रहमान चुगताई और समरेंद्रनाथ गुप्त बंगाल शैली के प्रचार के लिए इन्होंने दोनों लोगों ने जो है बंगाल शैली का प्रचार, प्रचार लाहौर आर्ट कॉलेज में किया। लाहौर आर्ट कॉलेज में जो है इन दोनों ने, अर्थात अब्दुल रहमान चुगताई और समरेंद्र नाथ गुप्त दोनों क्या थे, अवनींद्र नाथ टैगोर के प्रमुख शिष्य, मतलब शिष्य थे, प्रमुख शिष्यों में हम कह सकते हैं। ये दोनों बंगाल शैली का प्रचार जो है कहां पर किया, लाहौर आर्ट स्कूल में जो है यहां पर किया। देखा जाए तो अब्दुल रहमान चुगताई जो है यह जन्म से तो भारतीय थे, लेकिन ईरानी वंश, ईरानी परंपरा के क्या माने जाते हैं, यह जो है कलाकार जो है यह माने जाते हैं। तो आपका उत्तर क्या है, अब्दुल रहमान चुगताई, ये आपका उत्तर क्या है, यह बिल्कुल सही। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। है अगला आपका, किस कलाकार को पाकिस्तान का प्रथम राष्ट्रीय कलाकार माना जाता है? किस कलाकार को पाकिस्तान का प्रथम राष्ट्रीय कलाकार माना जाता है? ए है गुलाम मोहम्मद शेख, बी है भावेश चंद सान्याल, सी है के एच आरा और डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए मित्र, बीसवां प्रश्न आपका जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए मित्र, यहां पर उत्तर क्या है आपका, डी जो है बिल्कुल सही है। यहां पर क्या है, यह कौन है, अब्दुल रहमान चुगताई। अब्दुल रहमान यह चुगताई साहब को जो है पाकिस्तान का जो है प्रथम राष्ट्रीय कलाकार जो है यह माना जाता है। तो आपका उत्तर क्या है, यह डी जो है बिल्कुल ठीक है मित्र, आज भी जो है प्रश्न जो है बहुत ही कम बन पाए, तो कल प्रश्नों की संख्या कल जो है बढ़ाते हैं, क्योंकि आज मात्र 20 ही प्रश्न हल हुआ। कल जो है कम से कम जो है 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो है हम हल करवाएंगे। कल से निश्चित तौर पे जो है, कल से लगातार जो है आपकी प्रश्नों की संख्या कम से कम जो है 30, अधिकतम जो है 35 रहेगी। आज की क्लास मित्र यहीं तक। कल जो आपका जो टॉपिक रहेगा, तो एक तो हमने स्टार्ट बता दिया है कि अब्दुल रहमान चुगताई साहब से कल प्रश्न रहेंगे। इसके अलावा जो है जो जुटेगा वह कौन है, शैलेंद्र नाथ डे। शैलेंद्र नाथ डे। आगे हैं समरेंद्र नाथ गुप्त, समरेंद्र नाथ गुप्त हो गए। अर्थात कल जो है आपके अब्दुल रहमान चुगताई हो जाएंगे, शैलेंद्र नाथ डे हो जाएंगे, समरेंद्र नाथ गुप्त, अर्थात इन तीन कलाकारों से संबंधित जो है कल प्रश्न जो है करवाया जाएगा। और निश्चित तौर पे कल, कल से जो है प्रश्नों की संख्या जो है आपकी कम से कम जो है 30 और अधिकतम जो है 35 वह हो सकती है। ठीक है मित्र, आज की क्लास यहीं तक मित्र, धन्यवाद।